दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के खास कार्यक्रम हफ्ते की बात में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम फिर दिल्ली की हिंसा और उपद्रव पर बात करेंगे। अगर संपूर्णता में देखा जाए अब तक के घटनाक्रमों को लेकर तो दिल्ली की हिंसा के तीन बड़े चेहरे उभरते हैं। तो हम सबसे पहला चेहरा आपके सामने पेश कर रहे हैं। ये तीन तस्वीरों में एक बड़ा चेहरा दिखाई देता है और वो क्या है? भयानक हिंसा, बदमिजाज लोग, इस कदर बदमिजाज कि उनको अंदाज नहीं कि वो क्या कर रहे हैं। एक ऐसी पुलिस जो दो दिन तक ऐसा लगता है कि दंगाइयों को या तो उकसा रही है या दंगाइयों के साथ सहयोग कर रही है, या अगर उपस्थिति उसकी है तो वो किसी एक पक्ष को डंडा बरसा रही है, एक पक्ष के खिलाफ खड़ी हो रही है और दूसरे पक्ष को मदद करती नजर आ रही है। पुलिस की जो भूमिका दो दिन की है वो भयावह है। मैं इसको बिल्कुल ये नहीं कहूँगा कि वो न्यूट्रल थी या निष्क्रिय थी। वो निष्क्रिय ही नहीं थी, वो सक्रिय भी थी। वो निष्क्रिय तो कानून व्यवस्था को मेंटेन करने में थी, लेकिन सक्रिय थी कि उपद्रव कायम रहे। उपद्रव अगर बहुत ज़्यादा ना बढ़े तो जिस गति से चल रहा है उस गति से चलता रहे। तो एक तो ये तस्वीर, और तीसरी जो तस्वीर इस पहले ही चेहरे की है वो है कि किस तरह स्कूलों पर, ऐसे संस्थानों पर और लोगों के निजी जो उपक्रम हैं उन पर किस तरह हमला हुआ। तो ऐसा लगता है कि हमलावरों का एक बड़े हिस्से का जो एक मकसद था वो न सिर्फ लोगों की जान लेने का था, न लोगों को केवल डराने का था, बल्कि उनकी समूची अर्थव्यवस्था को तहस नहस करने का था। हमने दंगों का इतिहास जो भारत में पढ़ा है दोस्तों, और आपने भी देखा होगा कि जहां भी दंगे हुए उसमें अधिकतम ऐसे दंगे हुए जहां लोगों ने, लोगों का इस्तेमाल जिन दंगाइयों ने किया, दंगा इंजीनियर्ड करने वाले लोगों ने जिन लोगों, जिन समूहों, जिन झुंडों, जिन गिरोहों का इस्तेमाल किया, उनको संदेश था, उनको बाकायदा समझाया गया था कि मारो, लूटो और डिस्ट्रॉय करो। क्या एक मुल्क के लोग अपने ही मुल्क के लोगों के साथ इस तरह का बिहेवियर कर सकते हैं? ये मध्ययुगीन जो बर्बरता है वो कहाँ से आती है? तो ये आप देखिए हमारी ये पहली तस्वीर, और इन तस्वीरों में आप देख रहे होंगे इस पहले चेहरे में हमने जानबूझकर ये तीन तस्वीरें लगाई हैं, क्योंकि इन तीन तस्वीरों से दिल्ली के उपद्रव का, दिल्ली के हिंसा का एक बड़ा खौफनाक चेहरा उभरता है, जो लूट का है, जो हत्या का है, और जो पब्लिक प्रॉपर्टी, लोगों के निजी उपक्रम, चाहे वो दुकानें हों, चाहे वो वर्कशॉप हो, चाहे वो स्कूल हो, उनको डिस्ट्रॉय करना करने का है। आप देखिए, ये एक राजधानी पब्लिक स्कूल है SHIV VIHAR में, किस तरह इस स्कूल को जलाया गया है। ऐसा लगता है एक जमाना हमने सुना था कि नालंदा और तक्षशिला को लोगों ने जलाया था। किन लोगों ने जलाया था, इतिहास में इस पर चर्चा है, इस पर काफ़ी, इस पे, इस पे काफ़ी कुछ कहा जा चुका है। ये कौन लोग हैं जो आज हमारे आपके सामने स्कूलों को जला रहे हैं, उन स्कूलों को जहां हर मजहब, हर समाज के बच्चे पढ़ते हैं। और दोस्तों, ये एक स्कूल की कहानी नहीं है और ये केवल एक केवल समुदाय की कहानी नहीं है। अलग-अलग समुदायों के भी जो ओनर्स हैं उनके भी स्कूल जलाए गए हैं। हमने 2002 में गुजरात में हमने ये, ये मानसिकता देखी। गुजरात में बड़े पैमाने पर इसी तरह की चीज़ हुई थी जो दिल्ली ने इस बार देखा है। तो दोस्तों, ये क्यों ऐसा है? ये बर्बरता, ये बर्बर मानसिकता कहाँ से अचानक विस्फोटक रूप ले ली जो सड़कों पर, घरों में, गलियों में दिखाई पड़ने लगी? ये, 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 ये कहाँ से ये बहा है परनाला? दोस्तों, हमें जो जानकारी है, हमने अलग-अलग लोगों से बात की, अलग-अलग क्षेत्रों के। हमें ऐसा लगता है कि ये सीए, एनआरसी, एनपीआर के खिलाफ जो एक राष्ट्रव्यापी जो प्रतिरोध है, जो विरोध है, उस विरोध को एक समुदाय विशेष से आइडेंटिफाई, यानी एक समुदाय विशेष से जोड़ दिया गया। और इसको जोड़ने के लिए बहुत मेहनत, बहुत षड्यंत्र और बहुत कैंपेन किया गया। इसी अभियान का नतीजा है कि मेजॉरिटी कम्युनिटी के जो नासमझ किस्म के लोग हैं उनको चुन चुन कर बताया गया कि ये एक समुदाय विशेष के लोगों का काम है। एनआरसी का विरोध सिर्फ वही लोग कर रहे हैं जो एक खास समुदाय के हैं। ये जब मानसिकता तैयार कर दी गई तो मुझे लगता है कि अगर हालात कहीं भी बिगड़ते नजर आए, कहीं भी अगर हालात फिसलते नजर आए, तो ऐसे गिरोहों का, ऐसे गुटों का, ऐसे समूहों का इस्तेमाल करना दंगाइयों के लिए, दंगा ऑर्गेनाइज करने वालों के लिए शायद बहुत आसान हो गया और दिल्ली में ऐसा ही हुआ। बहरहाल दोस्तों, हम जो दूसरा चेहरा पेश कर रहे हैं इस उपद्रव, इस हिंसा की एक पूरी टोटलिटी में तस्वीर क्या उभरती है, वो है जो हम बता रहे थे आपसे कि एनएसए साहब का वहां आना बहुत अच्छी बात है। मैं खैर मकदम करता हूं। हम सब ने खैर मकदम किया कि कम से कम सरकार की तरफ से कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति, कोई वीआईपी उस इलाके में आकर लोगों से पूछ रहा है, उनके हालचाल ले रहा है। लेकिन ये कुछ कहानी समझ में नहीं आई कि आखिर हिंसाग्रस्त इलाके में हिंसा के थमने के बाद लोगों से बातचीत करने के लिए, शांति स्थापना के लिए, उनको प्रेरित करने के लिए सरकार की तरफ से पहली बार कोई व्यक्ति जाता है केंद्र की तरफ से, और वो एक नॉन पॉलिटिकल आदमी, एक ऐसा व्यक्ति जो निर्वाचित नहीं है, जो जनता का प्रतिनिधि नहीं है।
जो नॉमिनेटेड है, आखिर उनको क्यों भेजा जाता है? हमने कश्मीर में भी देखा दोस्तों, आर्टिकल 370 को जब निष्प्रभावी किया गया, उसके बाद पहली बार कश्मीर वैली में अगर कोई इस सरकार का बड़ा नुमाइंदा गया तो वो डोभाल साहब ही थे। डोभाल साहब काबिल व्यक्ति हैं, मैं निजी तौर पे जानता हूँ कि वो बहुत ही काबिल आदमी हैं, बहुत डायनेमिक आदमी हैं। अपनी वैचारिकी जो उनकी विचारधारा उनके दिमाग में या उनके उनके सोच में जो है, उसको बहुत कारगर ढंग से एग्जीक्यूट करने में कौशल उनके पास है। हम उनकी तारीफ करते हैं। लेकिन सवाल तो ये है कि आखिर इस सरकार ने दंगाग्रस्त इलाके में, हिंसाग्रस्त बल्कि कहिए, क्योंकि ये आम दंगा नहीं है जिसको दंगा कहा जाए, तो इस हिंसाग्रस्त और उपद्रवग्रस्त इलाके में हाई कोर्ट के प्रयास के बाद जब DELHI POLICE पर दबाव पड़ा और DELHI POLICE पहली बार जब हरकत में आई, ऐसा लगता था कि किसी के दबाव में वो हरकत में नहीं आ रही है, कोई ऐसा दबाव उस पर पड़ रहा है कि वो अपना काम ही नहीं कर रही है DELHI POLICE. DELHI POLICE भूल गई है कि वो पुलिस है, उसका काम मैनेज करना है कानून व्यवस्था को, शांति व्यवस्था को बरकरार रखना है। ये भूल गई थी DELHI POLICE. हाई कोर्ट ने उसको याद दिलाया था और इसके होने के बाद पहली दफा सरकार से जाते हैं डोभाल साहब। बहुत सारे लोगों को अचरज हुआ, मुझे अचरज नहीं हुआ, क्योंकि हमने कश्मीर में उनकी ये ये उनका ये हस्तक्षेप देखा था, उनका उनकी ये पहल देखी थी। ऐसा लगता है दोस्तों कि मौजूदा सरकार जो इसके राजनीतिक नुमाइंदे हैं वो सिर्फ आर्थिक मामलों में, कारपोरेट मामलों में, वैदेशिक मामलों में और एक खास ढंग का राष्ट्रवाद को देश पर थोपने में ऐसा लगता है कि वो सारी ऊर्जा अपनी खर्च करते हैं, और जब पार्लियामेंट सेशन आता है तो उसको मैनेज करने में। इसके अलावा उनके पास क्या काम है? जो ब्यौरे अब तक इकट्ठा हमने किए इस कार्यक्रम के लिए, उसमें लगता है कि जैसे अपने विपक्षी राजनीतिक दलों को डराने धमकाने में काफी समय खर्च होता है उनका। और जाहिर है अगर कोई राजनीतिक दल है, अपनी गलतियाँ उसने की हैं, तो उन गलतियों का इस्तेमाल करते हुए प्रतिरोध और विरोध की राजनीति से विपक्षियों को कैसे शांत कर दिया जाए, कैसे उनको विपक्ष के रास्ते से, विपक्षी राजनीति के रास्ते से उनको डिरेल कर दिया जाए, इस पर ये काफी खर्च करते हैं अपना वक्त, सारी ऊर्जा उसमें रखती है। लेकिन जो प्रशासनिक कामकाज है, ऐसा लगता है कि वो उसमें रुचि नहीं लेते। ये काम उन्होंने ब्यूरोक्रेट्स के हवाले कर दिया है और AJIT DOVAL साहब का दिल्ली के उपद्रवग्रस्त इलाके में, हिंसाग्रस्त इलाके में भेजा जाना यह बताता है कि जो काम मंत्रियों को करना चाहिए था, राजनीतिक नुमाइंदों को करना चाहिए था, खासकर गृह मंत्री को करना चाहिए था, क्योंकि ये गृह मंत्री का कार्यक्षेत्र है, कानून व्यवस्था देखना, DELHI POLICE उन्हीं के अधीन है। और वैसे भी गृह मंत्री हमने देखा है अतीत में जब कभी बड़े हादसे हुए, बड़ी हिंसा हुई किसी भी क्षेत्र में, तो पहले के तमाम गृह मंत्री जरूर विजिट करते थे, लेकिन माननीय गृह मंत्री के बजाय माननीय राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का यहाँ आना अद्भुत है। और वैसे भी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का काम ये घरेलू मामलों में जो स्थितियाँ खराब होती हैं उनको देखना नहीं है, उसका काम तो सरहद से लेकर के और दूसरे जो वैदेशिक जो इश्यूज हैं उनको डील करना बुनियादी तौर पर है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का जो पूरा का पूरा की जो संरचनात्मक जो एक गठ, संरचनात्मक जो गठन इस संस्था का हुआ है वो ले देकर एक अमेरिकी तर्ज पर हुआ है। राजनीतिक दायित्व को दरकिनार कर इस सरकार को चलाने वाले राजनीतिक नुमाइंदों ने एक ब्यूरोक्रेट को, एक नौकरशाह को, जो राष्ट्रीय सुरक्षा के जरूर विशेषज्ञ हैं, खुफिया खुफिया मामलों के विशेषज्ञ हैं, उनको उन्होंने उस काम में लगाया और वो सामने दिखाई पड़े। तो ये एक खास ट्रेंड भी है कि क्या हमारी जो मौजूदा सरकार है वो लोगों से, आवाम के साथ इंटरेक्शन के लिए इस तरह के जो अपने प्रतिनिधि हैं उनको आगे कर रही है, तो क्यों कर रही है? क्या एक अजीब तरह का ये तंत्र बुनता हुआ नजर नहीं आ रहा है? ऐसा नहीं लगता है कि कुल मिलाकर एक बहुत ही ऑर्गेनाइज, बहुत संगठित किस्म का सैन्यीकृत है एक, एक, एक सुरक्षा तंत्र जो राजनीतिक तंत्र को एक तरह से रिफ्लेक्ट करता हो, राजनीतिक तंत्र पूरे के पूरे देश पर इस तरह का स्थापित किया जाए एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर, एग्जीक्यूशन के लिए एडमिनिस्ट्रेशन के उसके कामकाज को अमली जमा पहनाने के लिए, जो राजनीतिक निर्वाचित लोगों के बजाय उन लोगों के पास हो जो निर्वाचित नहीं हो, जिनकी जनता के साथ सीधी जवाबदेही ना हो और जो एग्जीक्यूट केवल कर सकें जो राजनीतिक नुमाइंदे तय करते हैं अपने बैठकों में बैठ, अपने अपने सचिवालय में बैठकर, अपने दफ्तरों में बैठकर। तो ये एक अजीब बात लगती है दोस्तों। और दोस्तों, इस दिल्ली के उपद्रव और हिंसा का जो तीसरा चेहरा है वो मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं, और वो ये देखिए, एक पिता की लाश के पास रोते हुए बच्चे की तस्वीर।
ये भी दिल्ली में जो कुछ हुआ 24, 25, 26 के बीच, उसका एक चेहरा है। तमाम घटनाक्रमों का एक खौफनाक, एक भयानक चेहरा। अब आप इस बच्चे का नाम मुझे नहीं मालूम और आप भी मत पूछिए, इसका मजहब भी मुझे नहीं मालूम, इसकी बिरादरी भी मुझे नहीं मालूम, मुझे ये भी नहीं मालूम कि ये बच्चा किस मोहल्ले का है, किस ज़िले का है, इसके पिता का नाम क्या था, ये कहाँ से आए लोग थे, ये क्या करते थे, ये बच्चा किस क्लास में पढ़ता था, इसकी माँ कहाँ है, इसकी माँ पर क्या बीत रही है, इसके और छोटे भाई हैं, बड़े भाई हैं, क्या है, हमें इस बारे में कुछ भी नहीं मालूम। लेकिन मुझे इसके आंसू केवल दिख रहे हैं और आपको भी दोस्तों इसके आंसुओं में भारत के मौजूदा समाज की तस्वीर जरूर दिखाई दे रही होगी। इसके आंसू क्या कहते हैं, ईमानदारी से सोचिए, ये तस्वीर बदलती क्यों नहीं है। इन्हीं शब्दों के साथ आज की चर्चा का हम समापन करते हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।